मध्य प्रदेश के शहडोल जिले में छत्तीसगढ़ से सटे गाँव के लोगों को हाथियों को भगाने की ट्रेनिंग दी गई। उन्हें मिर्च का धुआँ और मिर्च की छड़ी जैसी तकनीक का इस्तेमाल सिखाया गया। ये ट्रेनिंग इंसानों और हाथियों के बीच संघर्ष रोकने के लिए दी जा रही है। जानकारों की मदद से जिले के वन अधिकारियों ने गाँव वालों की जिंदगी और फसलों का नुकसान रोकने के लिए जंगली हाथियों को डराने के तरीके बताए।
जब हाथियों का मुख्य रूप से मूवमेंट शुरू होता है गाँवों के बीच में तो स्थिति ये बन जाती है कि हमें ह्यूमन मतलब इंसानों की जान बचाना ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। उस स्थिति को देखते हुए चिली स्मोक और चिली फेंस को जो है यहाँ पर ट्रेनिंग के माध्यम से लोगों को बताया गया है। इस चिली फेंस, चिली स्मोक में हम मिर्च को जलाते हैं कंडों में और उसका धुआँ फैलता है मिर्च का। धुआँ जो मिर्च का है वो हाथियों को ये बात कहता है मतलब इस तरफ आने से रोकता है क्योंकि उन्हें उससे एलर्जी होती है।
जंगलों से लगे गाँवों में जंगली हाथी उत्पात मचाते हैं। इनसे जानमाल का काफी नुकसान होता है। ऐसी घटनाएँ अब लगातार बढ़ रही हैं।
चिली रहती है या जो मिर्ची रहती है खड़ी मिर्ची, हम उसको उस टीन के अंदर जिसमें कंडे रख के जलाए हैं उसमें डाल देते हैं। तो इससे क्या होता है कि कंडे जो जले वाले कंडे रहते हैं उसमें मिर्ची डालने से मिर्ची का धुआँ निकलेगा। मिर्ची का धुआँ निकलने के कारण क्या होता है कि ये हाथियों को बड़ा इरिटेट करता है, मतलब हाथी इसकी गंध से दूर भागते हैं। तो ये जिस तरह का हम ये टीन में कंडे और मिर्ची का रखते हैं, ये करीब चार घंटे तक इससे धुआँ निकलते रहता है।
हाथियों को डराने की तकनीक सिखाने के अलावा वन अधिकारियों ने हाथियों के हमले करने पर सावधानियाँ बरतने के बारे में भी बताया।